हेलो बच्चों, welcome to RP CLASSES। हम पढ़ रहे हैं इतिहास class 10th यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। हम इस टॉपिक को और आगे बढ़ाएंगे और देखेंगे कि इसमें और अगला टॉपिक क्या है। इसके अंदर हम आगे पढ़ते हैं भूख, कठिनाइयाँ और जन विद्रोह। हमने अभी तक पढ़ा कि कैसे यूरोप में राष्ट्रवाद का निर्माण हुआ। राष्ट्रवाद के निर्माण के बाद वहाँ पर क्रांतियाँ शुरू हुई। हमने 1830 की क्रांति पढ़ी थी। अब हम देखते हैं कि 1830 के दशक, 1830 के दशक में यूरोप में बहुत सारी कठिनाइयाँ आई। क्या कठिनाइयाँ आई? सबसे पहले यूरोप में जनसंख्या में वृद्धि हो गई। जनसंख्या में वृद्धि होने से सबसे बड़ी क्या प्रॉब्लम आती है कि बेरोजगारी की समस्या बढ़ जाती है। उसमें हमें नौकरियाँ नहीं मिलती, रोजगार नहीं मिल पाते, रोजगार कम हो जाते हैं और जनसंख्या ज़्यादा बढ़ जाती है। गरीबी बढ़ जाती है समाज के अंदर, खाने पीने की वस्तुएं कम हो जाती हैं। कृषक वर्ग की जो स्थिति थी, जो पहले ही दयनीय थी, और ज़्यादा दयनीय हो जाती है, क्योंकि वहाँ पर फसलें खराब हो गई उस दशक में, गरीबी बढ़ गई, बेरोजगारी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से जो किसान वर्ग था, जो मजदूर वर्ग था, जो श्रमिक वर्ग था, वो उनकी जो सिचुएशन है, जो उनकी स्थिति है, वो बहुत ज़्यादा दयनीय हो जाती है। इसी समय में औद्योगिक क्रांति शुरू हो गई। औद्योगिक क्रांति सबसे पहले जैसे पता है इंग्लैंड में आई। इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति शुरू हो गई। औद्योगिक सबसे पहले औद्योगिक क्रांति क्योंकि इंग्लैंड में आई, औद्योगिक क्रांति शुरू हो गई यानी मशीनी युग शुरू हो गया। मशीनी युग शुरू होने से क्या प्रॉब्लम आती है? पहले जिस काम को 10 मजदूर करते थे, अब उस काम को एक मजदूर करता है, जिसकी वजह से अब 9 मजदूर एक काम पर बेरोजगार हो जाते हैं। और इस औद्योगिक क्रांति में सबसे बड़ी समस्या आई कपड़ा। कपड़ा क्या था कि उद्योगों में कपड़ा जो बनता था वो सस्ता बनता था, वो बहुत अच्छा बनता था, यानी क्वालिटी भी अच्छी थी और सस्ता भी बन जाता था क्योंकि वो मशीनों से बना हुआ था। छोटे कारखाने, कपड़े के छोटे कारखाने थे, छोटे कारखानों में छोटी-छोटी मशीनें थी या बुनकर थे, आप हाथों से कपड़ा बनाते थे। कपड़ा सब पहले तो जो ठेकेदार थे उनसे महंगे दामों पर खरीदते थे, लेकिन औद्योगिक क्रांति आने की वजह से कपड़ा सस्ता हो गया। जो ठेकेदार है अब उनसे सस्ता कपड़ा खरीदने लगे, यानी वही ठेकेदार अब उनको बोलते हैं कि हमें कपड़ा सस्ते दामों में दो। यदि श्रमिक वर्ग उन ठेकेदारों का विरोध करता है तो ठेकेदार आगे से बोलता है कि आपको यदि कपड़ा बेचना है तो दो, ये अन्यथा हमारे पास कपड़ा बहुत है, यानी हमें जो मशीनों से बना हुआ कपड़ा है उसमें ज़्यादा बेनिफिट है। जब एक वर्ग को बार बार दबाया जाता है, जब एक वर्ग के ऊपर अत्याचार किया जाता है, एक तो उनके पास उनकी फसलें खराब हो गई, उनके पास कोई रोजगार नहीं रहा, खाने पीने की वस्तुओं में कमी हो गई, ऊपर से ठेकेदार भी उनसे कपड़ा नहीं खरीदते। तो ऐसी सिचुएशन में, ऐसी स्थिति में क्या होगा? धीरे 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 जब उनके अंदर एक भावना भड़केगी किनके खिलाफ? ठेकेदारों के खिलाफ, क्योंकि वो सोचते थे कि ठेकेदार ही उनकी इस स्थिति के जिम्मेवार हैं। तो जब ज्वालामुखी की तरह वो फटती है, तब क्या हुआ कि सिलेसिया के बुनकरों का विद्रोह हो जाता है। सिलेसिया के बुनकरों का विद्रोह 1845 में ठेकेदारों के विरुद्ध यह विद्रोह होता है। क्या होता है? 4 जून को दोपहर 2 बजे बहुत सारे बुनकर, कृषक, मजदूर वर्ग सड़कों पर जाते हैं और ठेकेदारों के घरों के सामने आंदोलन कर देते हैं। ठेकेदार वहाँ से भाग निकलते हैं और इस वर्ग को, इस कृषक वर्ग के आंदोलन को दबा दिया जाता है सैनिकों के द्वारा। इसमें 11 बुनकरों को गोली मार दी जाती है। ये था 1830 का दशक यूरोप का। अब ऐसे ही एक वर्ष हुआ 1848 में, जो कि फ्रांस की क्रांति थी, 1848 में हुई थी। 1848 में भी फ्रांस में क्या हुआ? अकाल पड़ गया, खाने पीने की वस्तुओं में भारी कमी हो गई, बेरोजगारी हो गई, भूखमरी फैल गई। तो क्या वहाँ की जनता, पेरिस की जनता पेरिस की सड़कों पर उतर आती है, जनसमूह उमड़ आता है। जब जनता इतनी भीड़ सड़कों पर उभरती है तो जो वहाँ का राजा था लुई फिलिप, जो राजगद्दी पर बैठा था, लुई फिलिप जो वहाँ का राजा था, वो भागने पर मजबूर हो जाता है, क्योंकि उसको अपनी जान बचानी है। उसको डर है कि जनता इतना बड़ा जनसमूह उसको मार देगा। जनता को जिम्मे, जनता सोचती थी कि हमारी इस कंडीशन का जिम्मेवार हमारा राजा है, इसलिए इसको गद्दी से उतारना है। तो जब इतना बड़ा जनसमूह इकट्ठा होता है तब कुछ भी चेंज कर सकता है। तो वहाँ की राष्ट्रीय सभा ने क्या घोषणा की फिर, क्योंकि किसी भी क्रांति को दबाने के लिए या तो उनकी डिमांड पूरी करनी पड़ती है या उनमें कुछ परिवर्तन, यानी अपने शासन में कुछ परिवर्तन करना पड़ता है। यही कार्य फ्रांस में हुआ, यानी उनकी क्रांति को दबाने के लिए और आगे से इस प्रकार की क्रांति ना हो, शांति के लिए उनकी जो थी राष्ट्रीय सभा, उसको कुछ घोषणाएं करनी पड़ी। सबसे पहले घोषणा क्या की, 21 वर्ष से ऊपर सभी वयस्क पुरुषों को मताधिकार दिया गया। फिर क्या काम के अधिकार की गारंटी कि सबको काम मिलेगा, रोजगार उपलब्ध करवाने के लिए राष्ट्रीय कारखाने स्थापित किए गए। जब यहाँ पर यहाँ पर 1830 के दशक में कृषक वर्ग, मजदूर वर्ग, श्रमिक वर्ग विद्रोह कर रहा था, बुनकरों का विद्रोह हुआ 1845 में। 1848 में फ्रांस में क्रांति करता है निम्न वर्ग यानी मजदूर वर्ग, कृषक वर्ग आता है जिसके अंदर श्रमिक वर्ग आता है। जब ये सब कुछ यहाँ घट रहा था तो उसी समय उदारवादियों की क्रांति हुई, यानी सिर्फ और सिर्फ मजदूर वर्ग या कृषक वर्ग ही नहीं क्रांति कर रहा था, बल्कि हमारा मध्यम वर्ग भी क्रांति कर रहा था। मध्यम वर्ग इनकी क्रांति का फायदा उठाकर मध्यम वर्ग ने क्या मांग की कि राष्ट्र का निर्माण होना चाहिए। उस समय जब जर्मन, इटली और पोलैंड जैसे जो राज्य थे वो स्वतंत्र नहीं हुए थे, वो उनका एकीकरण नहीं हुआ था, तब उन्होंने किस चीज़ की मांग की कि संविधानवाद की मांग की। और संविधानवाद की मांग को किससे जोड़ा? राष्ट्रीय एकीकरण से इसको जोड़ा गया। उन्होंने राष्ट्र निर्माण में फिर किन चीज़ों की मांग की? उन्होंने कहा कि हमारे राष्ट्र निर्माण में संविधान होना चाहिए, प्रेस की स्वतंत्रता होनी चाहिए और हमें सबको आज़ादी मिलनी चाहिए, हम आज़ाद संगठनों का निर्माण कर सकें, सबको एकजुट होने की स्वतंत्रता होनी चाहिए, सबको समानता मिलनी चाहिए, अपने विचार प्रकट करने के अधिकार मिलने चाहिए, उनकी स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। यानी किस चीज़ की डिमांड करते हैं? गणतंत्र की डिमांड करते हैं। जब समाज में, जब देश में ये सब कुछ घट रहा था, तब फ्रैंकफर्ट में, जर्मन में फ्रैंकफर्ट है, उसमें सर्व जर्मन नेशनल असेंबली का एक संगठन होता है या घोषित की जाती है। कब की जाती है? 18 मई 1848 को। इसमें 831 निर्वाचित प्रतिनिधियों ने भाग लिया। उन्होंने अपना एक स्थान वहाँ पर असेंबली में, जैसे हमारे यहाँ संसद है, वहाँ की संसद में उन्होंने अपना स्थान ग्रहण किया। क्या हुआ वहाँ पर? कहाँ थी ये असेंबली? सेंट पॉल चर्च में। उनका क्या डिमांड थी? क्योंकि एक राष्ट्र निर्माण चाहिए था, एक राष्ट्र का निर्माण करना था। राष्ट्र निर्माण के लिए उन सब की क्या डिमांड थी कि एक संविधान होना चाहिए, एक संविधान होना चाहिए, एक राष्ट्र होना चाहिए और उन सबको चलाने के लिए हम सबका एक शासक होना चाहिए जो कि इस संसद के अंडर कार्य करे, जो कि जो ये निर्वाचक मंडल था, निर्वाचित जो प्रतिनिधि थे, उनके अनुसार या उनकी सलाह के अनुसार कार्य करे। एक ऐसे राजा की ज़रूरत थी, इसलिए सब वहाँ पर इकट्ठा हुए। जब वहाँ पर बोला गया कि प्रसा के राजा फ्रेडरिक विलियम चतुर्थ को राजा बना दिया जाएगा, लेकिन वहाँ क्या होता है कि इसने विलियम चतुर्थ ने क्या कर दिया, राजा बनने से ही इनकार कर दिया। एक समूह इकट्ठा होता है, एक वर्ग इकट्ठा होता है, यानी संसद में किसी चीज़ को फैसला करने के लिए सब इकट्ठे होते हैं। एक व्यक्ति के ऊपर या एक राजा के ऊपर विश्वास किया जाता है कि ये राजा हमारा आने वाला भावी राजा होगा, जिसकी अंडर हमारे राष्ट्र का निर्माण होगा और ये हमारी सलाह से कार्य करेगा, उस पर इतना विश्वास किया जाता है। जब वही राजा उनका विरोध करे तो क्या इस नेशनल असेंबली का कोई मतलब रह जाता है? नहीं रह जाता। तो ये उसी समय भंग हो जाती है या इसका कोई मतलब ही नहीं रह जाता। श्रमिक वर्ग, मजदूर वर्ग, इन वर्ग को रूढ़िवादियों ने दबा दिया। यहाँ पर विलियम चतुर्थ ने मना कर दिया राजा बनने से, तो कुलीन वर्ग और मध्य वर्ग अपने आप दब गया। तो क्या हुआ कि जो रूढ़िवादी ताकतें थी वो आंदोलन को दबाने में सफल रही। बेशक रूढ़िवादी जो ताकतें थी वो आंदोलन को दबाने में उस समय सफल रही, परंतु क्या था कि उनको पता था कि आज हमने इस आंदोलन को दबा दिया, लेकिन ज़्यादा समय तक हम इसे नहीं दबा पाएंगे। जैसे हमारे यहाँ अंग्रेज आए थे, कुछ समय तक वो शासन करते चले गए, लेकिन जब भारत में राष्ट्र का निर्माण हुआ, क्रांतियाँ हुई, अनेक आंदोलन हुए, बेशक अंग्रेजों ने शुरू में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को दबा दिया या आने वाले आन, सभी आंदोलनों को दबा दिया, लेकिन उनको पता चल गया था कि अब हम भारत में अधिक समय तक राज नहीं कर पाएंगे, तो उन्होंने धीरे-धीरे भारत को हक देने शुरू कर दिए थे, चाहे वो मत अधिकार है, चाहे वो चुनाव लड़ने का अधिकार है। और अंत में आप सबको पता है 1947 में भारत को आज़ाद करके उनको जाना पड़ा था, क्योंकि वो उस जनता के सामने, उस क्रांति के सामने, आंदोलन के सामने नहीं टिक सके। उसी प्रकार यहाँ भी यही हुआ कि जब रूढ़िवादी को उसने दबा दिया आंदोलन, पता था उसको कि अब हम ज़्यादा समय तक इनको नहीं दबा पाएंगे, आज हमने चाहे इनको दबा दिया, तो उन्होंने क्या किया, परिवर्तन करने शुरू कर दिए। उनको पता था कि जो श्रमिक वर्ग है, मजदूर वर्ग है या कृषक है, वो ज़्यादा, उनकी स्थिति ज़्यादा ही दयनीय है, तो उन्होंने उनके राहत के लिए कुछ परिवर्तन किए। क्या किया, हैब्सबर्ग अधिकार व रूस में भूदास और बंधुआ जो मजदूरी है उसको समाप्त कर दिया। वहाँ कुछ परिवर्तन हुए। यहाँ फ्रैंकफर्ट संसद भी थी, यहाँ मध्य वर्ग की क्रांति हमने पढ़ी, यहाँ पर हमने पढ़ा कि 1848 में फ्रांस की क्रांति हुई, सिल-, सिलेसिया के बुनकरों का हमने विद्रोह भी पढ़ा, 1830 के दशक में कैसे क्रांति हुई वहाँ हमने ये भी पढ़ा। क्या आप सबने इनमें कहीं महिलाओं की भागीदारी देखी कि महिलाओं ने किस प्रकार से कार्य किया? उस समय समाज में महिलाएं सिर्फ और सिर्फ एक दर्शक के रूप में कार्य करती थी।
जैसे मैं आपको ये चित्र दिखाती हूँ, इस इसमें आप देख सकते हैं अच्छे से, ये है आपकी सर्व जर्मन नेशनल असेंबली जो कि सेंट पॉल चर्च फ्रैंकफर्ट में आयोजित की गई, उसका एक ये चित्र है। इस चित्र में आप अच्छे से देख सकते हैं कि किस प्रकार जो महिलाएं हैं, इसमें देख रहे हैं कि जो पुरुष है वो नीचे की तरफ बैठे हुए हैं और महिलाएं हैं जो ऊपर की तरफ सिर्फ दर्शक बनकर बैठी हुई हैं। जो बोलने वाला है, जो स्पीकर है, वो नीचे ही बोल रहा है। जो चुनाव करने का अधिकार है वो पुरुषों को है, क्योंकि उसके अंदर अपना राजा चुनने का अधिकार सिर्फ पुरुष कर रहे हैं। तो महिलाओं की क्या सिचुएशन है, महिलाओं की क्या भागीदारी है? महिलाएं सिर्फ दर्शक बनकर बैठी हैं यहाँ पर, उनको किसी प्रकार का कोई अधिकार नहीं दिया गया। एक ऐसे ही हमारे ये उदारवादी राजनीतिक हुए कार्ल वेलकर, जो कि इन 831 निर्वाचित प्रतिनिधियों में से एक थे। उन्होंने महिलाओं और पुरुषों में विभिन्नता बताते हुए कहा हाँ कि महिलाएं और पुरुषों को प्रकृति ने ही अलग बनाया है। उन्होंने क्या कहा कि जो पुरुष है वो क्या है, वो निर्भीक है, वो मुक्त है, वो कानून से मुक्त है, वो कानून का रखवाला है, वो अपने परिवार का भरण पोषण करता है, वो ताकतवर है, वो महिलाओं की सुरक्षा करता है। और जो दूसरी ओर जो महिलाएं हैं वो क्या हैं, वो कमज़ोर हैं, वो पुरुषों पर निर्भर हैं, वो दब्बू हैं, वो डरपोक हैं। इसलिए महिलाओं को कोई किसी प्रकार का अधिकार देना ही नहीं चाहिए। ये सोच थी उस समय के समाज की, उस समय के उदारवादी राजनीतिज्ञों की ये सोच थी महिलाओं के बारे में। उसी समय फिर महिलाएं, अनेक महिलाओं ने भी अपने अनेक संगठन बनाए। उनमें एक महिला थी लुइजे ऑटो पीटर्स। ये एक राजनीतिक महिला थी, कार्यकर्ता थी। इसने अनेक पत्रिकाएं निकाली, नारीवादी का संगठन किया। ये कहती थी कि महिलाओं को कोई अधिकार ना देना, राजनीति में हस्तक्षेप न कर देना, ये बेतुका और अविवेकपूर्ण लगता है। वो कहती थी कि क्या यह हमारे लिए कितनी बड़ी बेइज्जती की बात नहीं है कि एक मूर्ख, चाहे पुरुष है लेकिन वो मूर्ख है, मवेशी भी हो सकता है, उसके अंदर इतनी भी बुद्धि नहीं होती कि हमें किस प्रकार का राजा चाहिए, हमें समाज में क्या परिवर्तन करने हैं, फिर भी उसको मत देने का अधिकार मिला हुआ है। क्यों? क्योंकि वो पुरुष है। लेकिन दूसरी तरफ महिला है, चाहे वो कितनी ही बुद्धिमान हो, चाहे वो कितनी ही बुद्धिमान हो, उसके अंदर देश को चलाने की पावर हो, ताकत हो, समझदारी हो, लेकिन फिर भी उसको कोई अधिकार नहीं मिला। क्यों? क्योंकि वो एक महिला है। यह हमारे समाज के लिए कितनी बड़ी लज्जा की बात है। महिलाओं ने अनेक क्रांतियाँ की अपने लिए, अपने अधिकारों के लिए, मताधिकार के लिए। तब जाकर अनेक वर्षों के बाद महिलाओं को वोट देने का अधिकार प्राप्त हुआ, चुनाव लड़ने का अधिकार प्राप्त हुआ, राजनीतिक अधिकार प्राप्त हुए। इस हम अपने चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे अगली वीडियो में। आपको आज मेरा जो चैप्टर है वो कैसा लगा, आज का जो वीडियो है वो कैसी लगी है, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.